लास्ट क्लास में हमने नेगेटिव फीडबैक के कुछ बेनिफिट देखे थे, जिनमें अपना नॉन लीनियर डिस्टॉर्शन को कम करना है, Amplifier के जो गेन है उसका स्टेबलाइजेशन है, और साथ ही Amplifier के जो बैंडविड्थ थी उसमें वृद्धि करना मुख्यतः था। नेक्स्ट टॉपिक जो है अपना वो है फीडबैक टेक्निक। और इस फीडबैक टेक्निक में भी हमने यहाँ पर जो ये ब्लॉक डायग्राम बनाया है, उस ब्लॉक डायग्राम में ये सैम्पलिंग नेटवर्क, फीडबैक नेटवर्क और मिक्सिंग नेटवर्क का क्या-क्या काम है, ये भी हमने लास्ट क्लास में देखा था। साथ ही हमने ये भी पढ़ा कि फीडबैक टेक्निक के रूप में हम आउटपुट वोल्टेज को भी फीडबैक कर सकते हैं और आउटपुट करंट को भी हम फीडबैक कर सकते हैं। और आउटपुट वोल्टेज को फीडबैक करने के भी दो तरीके थे, एक था इन सीरीज और एक था इन पैरेलल। तो जब इन सीरीज हम फीडबैक करेंगे वोल्टेज का, तो जिस प्रकार से हमें इसको फीडबैक करना है उसका तरीका है, यहाँ पर एक ये ब्लॉक डायग्राम बनाया है Amplifier ए, और ये आउटपुट के दोनों टर्मिनल काम में आएंगे। इसमें जब भी हम वोल्टेज फीडबैक करेंगे तो आउटपुट के दोनों टर्मिनल हमारे अपने काम आएंगे। तो उसमें ये फीडबैक करने का तरीका है कि ये अपर टर्मिनल को हम इन सीरीज़ में करने के लिए इनपुट के लोअर टर्मिनल में इनपुट जोड़ देते हैं और लोअर टर्मिनल को हम अपर टर्मिनल में जोड़ देते हैं इनपुट में। और जब शंट में करना हो तो ये अपर टर्मिनल आउटपुट और अपर टर्मिनल इनपुट और अप लोअर टर्मिनल आउटपुट और लोअर टर्मिनल इनपुट ये आपस में कनेक्ट रहेंगे। लेकिन इन सीरीज़ में जब हम सीरीज़ में जोड़ेंगे तो उस समय यहाँ से ये टर्मिनल ओपन रहेंगे और शंट में ये ओपन नहीं रहेंगे। एक फ़र्क तो ये दोनों में आएगा, करंट में भी आएगा और वोल्टेज में भी आएगा। सीरीज़ में ये टर्मिनल ओपन रहेंगे और शंट में यहाँ से टर्मिनल ओपन नहीं रहेंगे।
फिर है दूसरा अपना करंट फीडबैक। और करंट फीडबैक के लिए जैसे कि हमने पहले भी बताया कि वोल्टेज को फीडबैक करने के लिए दोनों टर्मिनल को काम में लेते हैं, लेकिन करंट का जब फीडबैक देंगे हम तो सिर्फ एक ही टर्मिनल को हम यहाँ से काम में लेंगे। इन सीरीज यहाँ से टर्मिनल ओपन रहेंगे और इन शंट टर्मिनल ओपन नहीं रहेंगे। जिस करंट का हम फीडबैक कर रहे हैं वो करंट यहाँ पर है I F. अब हम देखते हैं कि ये जो हम नेगेटिव फीडबैक दे रहे हैं उस नेगेटिव फीडबैक का Amplifier के निवेशी प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है। नेगेटिव फीडबैक का Amplifier के इनपुट रेजिस्टेंस पर क्या इफेक्ट पड़ता है। यहाँ हमने सर्किट बनाया है और इस सर्किट में Amplifier को बॉक्स के द्वारा शो किया है और यहाँ पर इन सीरीज वोल्टेज फीडबैक दिया है और जितना वोल्टेज फीडबैक हम दे रहे हैं वो है वी एफ, जिसकी वैल्यू है V F is equal to beta अंश या beta part of output voltage V O. ये अपना ओरिजिनल सिग्नल वी एस है और ये Amplifier के इनपुट पर जो वोल्टेज है वी आई, साथ ही यहाँ आर आई जो है वो विदाउट फीडबैक इनपुट रेजिस्टेंस है Amplifier का। तो जब हमने Amplifier में किसी प्रकार का कोई फीडबैक नहीं दिया है तो उस समय original input signal V S और Amplifier के इनपुट टर्मिनल पर जो वोल्टेज अपन ने शो की है वी आई, वो इक्वल रहेगी यहाँ से। अब यदि हम यह मान लें कि इस Amplifier के इनपुट टर्मिनल पर करंट I flow हो रही है, तो इसी इक्वेशन में जहां हमने V S is equal to V I लिखा है, उसमें यदि हम उस इक्वेशन को यदि हम आई से डिवाइड कर दें तो वो आएगा V S upon V I is equal to V I upon I is equal to R I. ये है अपना विदाउट फीडबैक इनपुट रेजिस्टेंस। ये अब हम लेते हैं कि विथ फीडबैक की Amplifier को लें तो उस समय ये जो इनपुट सिग्नल वी आई है, ये input signal V I is equal to, जब हमने किसी प्रकार का कोई फीडबैक नहीं दिया था तो वैल्यू थी वी एस, लेकिन जैसे ही हम फीडबैक देते हैं तो ये वैल्यू हो जाएगी V I is equal to original signal V S plus feedback voltage V F. चूँकि हमने यहाँ पर नेगेटिव फीडबैक दिया है तो वी एफ की वैल्यू आएगी माइनस बीटा we not, और जो we note है वो we note होगा A time input voltage V I, यानी इनपुट वोल्टेज का हमने कितनी वृद्धि कर दी। यदि Amplifier का गेन ए है तो output voltage V O is equal to होगा ए वी आई, और इस ए वी आई की वैल्यू को यहाँ पुट करें तो इक्वेशन आती है अपने पास V I is equal to V S minus beta A V I. इसको आगे सोल्व करें, एक तरफ हमने वी आई को ले लिया, कलेक्ट किया, तो वैल्यू आती है अपने पास V I bracket one plus A beta is equal to V S. यदि नेगेटिव फीडबैक देने पर अब भी करंट I flow हो रही है तो इसी इक्वेशन में या इसी इक्वेशन को हम आई से डिवाइड करेंगे तो अपने पास वैल्यू आएगी ये जो है V S upon V, V S upon I is equal to V I upon I into one plus A beta. यहाँ पर ये जो वी आई अपॉन आई है ये है इनपुट रेजिस्टेंस आर आई, जो पहले हमने इक्वेशन लिखी विदाउट फीडबैक की कंडीशन में, multiply by one plus A beta. चूँकि यहाँ पर बीटा जो है वो है कि आउटपुट का कितना पार्ट हमने फीडबैक दिया है, तो उस स्थिति में ये जो लेफ्ट साइड की वैल्यू है वी एस अपॉन आई, ये होगी अपनी आर आई प्राइम, यानी Amplifier का input resistance in presence of feedback.
और फीडबैक कौन सा है? नेगेटिव फीडबैक। चूँकि हम जानते हैं कि वन प्लस ए बीटा जो है उसकी वैल्यू एक से बड़ी रहती है और एक से बड़ी होने के कारण यहाँ जो अपने को आर आई प्राइम की वैल्यू है वो बड़ी आएगी आर आई से। यानी जो भी अपना Amplifier था उसमें यदि हम नेगेटिव वोल्टेज फीडबैक करते हैं तो उस स्थिति में उस Amplifier का इनपुट रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा या ऋणात्मक श्रेणी पुनर्निवेश से प्रवर्धक के निवेशी प्रतिरोध में वृद्धि होती है। यदि इसके विपरीत हम पॉजिटिव फीडबैक दे दें, इसके विपरीत यदि हम पॉजिटिव फीडबैक देते हैं, जहाँ पर पॉजिटिव फीडबैक में क्या होगा, वन प्लस ए बीटा की वैल्यू एक से कम रहेगी, तो उस स्थिति में फिर Amplifier के इनपुट रेजिस्टेंस में कमी हो जाएगी। लेकिन ध्यान रहे, नेगेटिव फीडबैक हो और वोल्टेज इन सीरीज फीडबैक हो तो Amplifier के इनपुट रेजिस्टेंस में वृद्धि होती है। नेक्स्ट है, जिस प्रकार से हमने इनपुट रेजिस्टेंस पर नेगेटिव फीडबैक का क्या इफेक्ट आता है, उसी प्रकार से अब हम निकालेंगे कि आउटपुट रेजिस्टेंस पर नेगेटिव फीडबैक का क्या प्रभाव आएगा, क्या इफेक्ट आएगा। चूँकि यहाँ हम इफेक्ट देख रहे हैं आउटपुट रेजिस्टेंस पर, और आउटपुट रेजिस्टेंस जो है वो Amplifier के आउटपुट टर्मिनल के बीच का जो रेजिस्टेंस होगा वो रेजिस्टेंस आउटपुट रेजिस्टेंस कहलाएगा। लेकिन कंडीशन ये रहेगी जबकि निवेशी संकेत वोल्टता शून्य हो, यानी इनपुट पर किसी प्रकार की कोई सिग्नल वोल्टेज नहीं है, उस स्थिति में Amplifier के आउटपुट टर्मिनल के बीच में जो वोल्टेज है, सॉरी जो रेजिस्टेंस अपने को मिलेगा वो कहलाएगा output resistance of a Amplifier. यहाँ पर एक ये ब्लॉक डायग्राम बनाया है, उस ब्लॉक डायग्राम में यहाँ इनपुट सिग्नल पर किसी प्रकार की कोई वोल्टेज नहीं है।
और आउटपुट टर्मिनल पर वोल्टेज है वी ओ प्राइम, फ्लो होने वाली करंट है आई ओ प्राइम, और उस स्थिति में आउटपुट टर्मिनल के बीच का जो रेजिस्टेंस है वो है are not, इसको लिखा है are not से। तो ये are not जो है वो बिना किसी फीडबैक के Amplifier का आउटपुट रेजिस्टेंस है। और इस आउटपुट रेजिस्टेंस का मान ज्ञात करने के लिए निवेशी संकेत वोल्टता को शून्य मानकर निर्गम टर्मिनलों पर वोल्टेज वी ओ प्राइम आरोपित करते हैं तथा इस वोल्टता के कारण प्रवाहित धारा जो है वह आई ओ प्राइम का मान ज्ञात करते हैं और वो वैल्यू आएगी यहाँ पर V O prime output resistance जो है V O prime upon I O prime is equal to R naught, R naught. अब हम क्या करते हैं कि ये जो आउटपुट वोल्टेज था वो है अपना वी ओ प्राइम। इस आउटपुट वोल्टेज वी ओ प्राइम जो है उसका बीटा अंश हम नेगेटिव फीडबैक करते हैं, तो ये नेगेटिव फीडबैक जो है ये हो गया अपनी इनपुट वोल्टेज, किसके लिए, Amplifier के। और चूंकि Amplifier का जो गेन है वो ए है, तो फिर अपने को आउटपुट वोल्टेज कितना देगा, वो देगा minus A beta V O prime, ये वाला। तो यहाँ पर लिखा है कि मान लेते हैं कि निर्गम वोल्टता के कुछ अंश बीटा वी ओ प्राइम का नेगेटिव फीडबैक इन सीरीज में किया जाता है और उसके कारण निर्गम लूप में जो वोल्टेज प्राप्त होगी वो होगी minus A beta V O prime. अब यदि इस आउटपुट सर्किट में किरचॉफ का सेकेंड लॉ लगाएं तो वैल्यू अपने पास आएगी कि V O prime is equal to I O prime R naught minus A beta V O prime, ये वाली इक्वेशन।
आउटपुट वोल्टेज को एक तरफ कलेक्ट करें तो अपने पास इक्वेशन आती है ये वाली। यहाँ V O prime upon I O prime in presence of feedback, ये कहलाएगा output resistance R O prime is equal to R naught upon one plus A beta. चूँकि वन प्लस ए बीटा की value in negative feedback greater than one रहती है और वन प्लस ए बीटा की वैल्यू ग्रेटर देन वन होने के कारण आर ओ प्राइम यानी output resistance in presence of feedback is less than R naught. कहने का अर्थ है कि नेगेटिव फीडबैक इन सीरीज में लगाने पर Amplifier के आउटपुट रेजिस्टेंस में कमी होती है, या दूसरे शब्दों में कहें कि ऋणात्मक श्रेणी पुनर्निवेश से निर्गम प्रतिरोध के मान में कमी होती है। तो यहाँ पर हमने देखा कि यदि वोल्टेज फीडबैक इन सीरीज हो तो उस स्थिति में Amplifier के इनपुट रेजिस्टेंस में वृद्धि होती है और आउटपुट रेजिस्टेंस में कमी होती है। नेक्स्ट टॉपिक जो है उसको अब हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे।